हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel COMPETITIVE FUNDA पर। तो दोस्तों एक बहुत ही बड़ी अपडेट आप सभी को देनी थी। यह दोस्तों बहुत ही लंबे समय के बाद इंतजार के बाद यूपी दारोगा भर्ती 2020-21 का नोटिफिकेशन आ चुका है। ये आप देख रहे होंगे, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और अगर आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाकर इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। और इसको आप देखिए, इसमें फाइनली जो भर्ती थी वो 9534 पदों पर जो है पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी हुआ है, जिसमें कि नागरिक पुलिस की अगर हम बात करें तो 9027 पद हैं और 9027 पद रखे गए हैं। चार सौ चौरासी पद जो हैं पीएसी के और 23 पद जो हैं अग्निशमन अधिकारी के रखे गए हैं। इस तरह से 9534 पदों के लिए ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है। अब इसका जो है आवेदन एक अप्रैल से शुरू होने वाले हैं और इसमें जो आरक्षण और बार देख सकते हैं आप कि कितने कितने पद रखे गए हैं। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें जो रखा गया है 9027 पद उपनिरीक्षक नागरिक पुलिस के हैं, जिसमें कि अगर हम जनरल कैटेगरी की बात करें तो तीन हज़ार छः सौ तिरसठ पद हैं, जिसमें जनरल के ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 10% आरक्षण ईडब्ल्यूएस का रखा गया है। उसके बाद ओबीसी के दो हज़ार चार सौ सैंतीस पद हैं, अनुसूचित जाति के एक हज़ार आठ सौ पचानवे पद हैं और अनुसूचित जनजाति यानी 2% उसका रिजर्वेशन होता है वो कि 180 पद रखे गए हैं। इस तरह से नागरिक पुलिस में कुल 9027 पद हैं। और अगर इसमें हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन की बात करें तो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है जो कि स्वतंत्रता संग्राम सेनानी जो आश्रित होते हैं उनका 2% रहता है, भूतपूर्व सैनिकों का 5% और महिलाएं इसमें 20% रहेंगी। यानी 180 वैकेंसी जो हैं स्वतंत्रता संग्राम सेनानी आश्रित की हैं और भूतपूर्व सैनिकों की 451 और जो महिला की वैकेंसी है इस बार बहुत ज़्यादा है, 1805 महिलाओं की वैकेंसी है। तो दोस्तों बहुत बड़ी भर्ती यूपी की फाइनली उसके लिए नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। बहुत सालों से लोग इंतज़ार कर रहे थे, 2 से 3 साल लगभग हो गया जब से इसका नोटिफिकेशन आना था और फाइनली इसका नोटिफिकेशन आ चुका है। तो बहुत बड़ी अपडेट है दोस्तों। और इसमें हम देखते हैं प्लाटून कमांडर के कितने पद हैं, तो इसमें जनरल में एक सौ चौरानवे पद रखे गए हैं और ईडब्ल्यूएस के तहत जो है 48 पद हैं। अगर हम ओबीसी के 131, अनुसूचित जाति के 101, अनुसूचित जनजाति के 10, ओवरऑल चार सौ चौरासी पद होंगे। प्लाटून कमांडर यानी पीएसी के। हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन की बात करें तो इसमें जो 2% रहेगा स्वतंत्रता संग्राम सेनानी आश्रित का और भूतपूर्व सैनिकों का 5% रहेगा, यानी 10 और 24 पद इन लोगों के रहेंगे जो कि हॉरिजॉन्टली जो पुराने ऊपर वाले पद हैं चार सौ उन्हीं में से होंगे। तो ये रहेंगे। इसमें महिलाएं जो है अप्लाई नहीं कर सकती, महिलाएं सिर्फ उप निरीक्षक नागरिक पुलिस में ही अप्लाई कर सकती हैं, ठीक है। अगर आ, अगली बात करें एफएसएसओ की, यानी अग्निशमन द्वितीय अधिकारी फायर सर्विसमैन सेकेंडरी ऑफिसर की बात करें ऑफिसर की, तो इसमें जो है रिजर्व जनरल कैटेगरी के दस वैकेंसी हैं, दो वैकेंसी हैं यहाँ पर ईडब्ल्यूएस के लिए, ओबीसी की छः, अनुसूचित जाति की यहाँ पर पाँच और एस अनुसूचित जनजाति के लिए कोई भी वैकेंसी नहीं रखी गई। तो इस तरह से तेईस पद रखे गए हैं एफएसएसओ के अंतर्गत। और इसमें अगर हम हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन की बात करें तो इसमें भी वही दो प्रतिशत होता है स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित का, भूतपूर्व सैनिकों का पाँच प्रतिशत और कुल पद जीरो रखे गए हैं इनके, और भूतपूर्व सैनिकों के एक रखा गया है। तो इस तरह से इनका हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन रहेगा। तो दोस्तों ये आप देख रहे होंगे, इसमें आवेदन प्रारंभ होने की डेट आप देख लीजिएगा, ये रखी गई है एक अप्रैल। एक अप्रैल से यानी नया जो सेशन सत्र शुरू होगा उसमें ये एक अप्रैल से इसका जो है आवेदन प्रारंभ हो जाएंगे और तीस अप्रैल तक चलेंगे रात्रि बारह बजे तक। तो एक महीने का लंबा समय दिया गया है आप सभी को आवेदन करने के लिए। इसका जो आवेदन शुल्क रहने वाला है इस बार वो चार सौ रुपये रहेगा। और इसके लिए जो अर्हताएँ हैं, क्या क्या क्वालिफिकेशन और क्या क्या चीज़ें मांगी गई हैं, तो इसमें मैं आपको बता दूं, अगर आप UPSI CP यानी सिविल पुलिस के लिए अप्लाई कर रहे हैं, नागरिक पुलिस के लिए, तो आपको ग्रेजुएशन होना चाहिए। और अगर आप अग्निशमन अधिकारी का भी ऑप्शन टिक करेंगे तो ये आप तभी कर पाएंगे जब आप अगर विज्ञान में स्नातक होंगे। तो ये वाली वैकेंसी आप तभी फिल कर पाएंगे जब आप विज्ञान में स्नातक होंगे। अगर आप प्लाटून कमांडर और नागरिक पुलिस के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो सिर्फ और सिर्फ ग्रेजुएशन होने पर ही आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको चॉइस मांगी जाएगी, वहाँ पर आपसे आपको सबसे पहले सिलेक्ट करना है। तो आप सबसे पहले मोस्टली लोग जो सिलेक्ट करते हैं वो सिविल पुलिस सिलेक्ट करते हैं, फिर पीएसी और फिर फायर सेकेंडरी ऑफिसर, ठीक है। तो इस तरह से आप सिलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आपकी चॉइस रहेगी, और जैसे आपके मार्क्स होंगे उस आधार पर आपको ये पोस्ट आवंटित की जाएंगी। तो यहाँ पर अर्हताएँ देख लेते हैं, मतलब आप अगर डोएक्स नाइलेट का कोई भी ओ लेवल कर रखा है आपने तो उसका आपको स्पेशल बेनिफिट मिलेगा। दो वर्ष का अगर प्रादेशिक सेवा में आपका न्यूनतम अवधि की सेवा की है या फिर एनसीसी का बी प्रमाण पत्र है, तो इसमें आपको कोई एक्स्ट्रा वो नहीं मिलने वाला है। लेकिन इस क्या क्या होगा, जब भी कभी दो अभ्यर्थियों के बराबर नंबर होंगे तो यहाँ पर इस अभ्यर्थी को जो है प्रेफरेंस दिया जाएगा, उसको पहले सिलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। आयु की बात करें तो आयु इस बार पुरानी की तरह इक्कीस वर्ष रखी गई है। ये जैसा कि मैंने अपने पुराने वीडियोस में और सभी जगह आपको बताया हुआ था कि इक्कीस वर्ष रहती है और अट्ठाईस वर्ष तक, ठीक है, इक्कीस से लेकर अट्ठाईस तक रहती है। उसके बाद क्या है, यहाँ पर एक सात उन्नीस सौ तिरानवे से पूर्व ना हो और एक सात दो हज़ार के बाद का कोई भी जन्म किसी का ना हो, यहाँ पर दिया हुआ है। फिर बाकी जो S C S T O B C हैं उनके लिए आयु में छूट दिया हुआ है, मैं आगे बताऊँगा उसके लिए। आगे हम देख लेते हैं इसमें क्या भर्ती प्रक्रिया है। तो भर्ती प्रक्रिया वही है, आपका ऑनलाइन रिटन टेस्ट होना है। ऑनलाइन टेस्ट होगा जो कि वस्तुनिष्ठ प्रकार के ऑब्जेक्टिव टाइप का पेपर होगा, जिसमें चार सेक्शन रहेंगे। हिंदी के सौ अंक का, मूल विधि, संविधान, सामान्य ज्ञान सौ अंक का, फिर संख्यात्मक और मानसिक योग्यता परीक्षा सौ अंक की, और मानसिक अभिरुचि परीक्षा, बुद्धिलब्धि परीक्षा और तार्किक परीक्षा सौ अंक की, यानी चार सौ अंक का पूरा का पूरा पेपर रहने वाला है आपका। और इस बार जो है आपका, और इसमें दो घंटे का समय रहेगा, 120 मिनट होंगे, जिसमें आपके लिए जो प्रश्नों की संख्या होगी दोस्तों वो रहने वाली है यहाँ पर दो सौ प्रश्न होंगे, दो घंटे होंगे, 120 मिनट होंगे, ठीक है। इसमें इन्होंने ये भी कहा है कि जो पेपर होगा वो अलग-अलग डेट में अलग-अलग पालियों में होगा, इस वजह से इसमें नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा, तो इसको भी आपको ध्यान रखना है, नॉर्मलाइजेशन होगा। मैं आपको बता दूं इसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है, निगेटिव मार्किंग कोई भी नहीं है। और आपको करना क्या है, प्रत्येक सब्जेक्ट में आपको 35% लाना है, 35% इस बार कंपलसर है, कंपलसरी है, जो कि पिछली बार 50% था। तो प्रत्येक सेक्शन में आपको 35% लाना है और ओवरऑल जो आपका ग्रहण टोटल होगा वो सबका जोड़ के 50% से अधिक होना चाहिए। अगर आप ऐसा आ, कर पाते हैं, एलिजिबल होंगे, तभी आपको अगली प्रक्रिया के लिए, अगले चरण के लिए बुलाया जाएगा, जो कि अगला चरण आपका होगा DBPST, यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, ठीक है। तो इसमें आपकी नापतोल होती है और इसमें आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होते हैं। तो ये अगला चरण होता है लिखित परीक्षा के बाद। अगर आप लिखित परीक्षा में ये क्राइटेरिया पास करते हैं, 35% अगर सेक्शनल लाते हैं और 50% अगर आपका ओवरऑल आता है, तो आपको DBPST के लिए बुलाया जाएगा। उसके बाद आपको DBPST में जो भी कैंडिडेट पास होंगे, वहाँ पर मैं आपको बता दूँ PST में क्या क्या चेक होगा, यानी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में आपका मानक चेक होंगे। मानक में क्या होगा, सामान्य और जनरल OBC और SC वाले जो कैंडिडेट हैं उनके लिए उनकी ऊंचाई एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। अगर ST की बात करें तो 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए, ठीक है। और सीने की अगर बात करें तो मिनिमम 79 सेंटीमीटर होना चाहिए जनरल, ओबीसी और एससी का, और 5 सेंटीमीटर का फुलाव के बाद वो चौरासी सेंटीमीटर का होना चाहिए, यानी मिनिमम फुलाव जो है 5 सेंटीमीटर का होना चाहिए। एसटी वाले कैंडिडेट के लिए 77 सेंटीमीटर होना चाहिए बिना फुलाव का, और 5 सेंटीमीटर का फुलाव होने के बाद बयासी सेंटीमीटर कम से कम होना चाहिए। तो ये आपको होना ज़रूरी है। उसके बाद अगर हम महिलाओं की पीएसटी की बात करें, स्टैंडर्ड टेस्ट की बात करें, तो इसमें महिलाओं की सिर्फ हाइट देखी जाएगी और वेट देखा जाएगा। जनरल ओबीसी एससी की एक सौ बावन सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए और एसटी कैंडिडेट की जो गर्ल्स होंगी उनमें उनका हाइट जो है 147 सेंटीमीटर होनी चाहिए और इनका जो न्यूनतम वजन है वो 40 किलोग्राम होना चाहिए। यानी सभी की सभी जो महिलाएं हैं वो जो गर्ल्स होंगी वो चालीस किलोग्राम से ऊपर की होनी चाहिए। तो इस तरह से ये प्रक्रिया रखी गई है। फिर उसके बाद जो भी कैंडिडेट जो भी पीएसटी के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में सही पाया जाएगा तो उसका पीएसटी होगा और पीएसटी में जो पास हो जाएगा, पीएसटी के बाद अगले चरण का उनका एडमिट कार्ड जारी हो जाएगा दो या चार दिन बाद, और उसके बाद उनकी ये रनिंग होती है। रनिंग में क्या होता है, रनिंग वही पुरुषों के लिए जो पुरुष कैंडिडेट यानी मेल कैंडिडेट हैं उनके लिए जो रखी गई है वो है 4.8 किलोमीटर 28 मिनट के अंदर, और महिलाओं के लिए यानी गर्ल्स कैंडिडेट के लिए रखी गई है 2.4 किलोमीटर 16 मिनट में। तो 16 मिनट में 2.4 किलोमीटर फीमेल के लिए और मेल के लिए रखा गया है 4.8 किलोमीटर 28 मिनट में। ठीक है, तो ये करना है। उसके बाद इन्होंने कहा है कि ये चरण कंप्लीट होने के बाद जो भी कैंडिडेट होंगे, आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट आपका हो चुका होगा, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट यानी शारीरिक दक्षता परीक्षा में जो क्वालिफाई कर जाएंगे तो उनको उसके बाद आपकी फाइनल मेरिट बनेगी। फाइनल मेरिट में होगा क्या, आपका जो भी नॉर्मलाइजेशन लगाया जाएगा, नॉर्मलाइजेशन के आधार पे आपके कोई सेक्शनल नंबर बनेंगे, उन सेक्शनल नंबर्स को सबको जोड़ के ओवरऑल एक ग्रांड टोटल बनेगा। उस ग्रांड टोटल के आधार पर आपका क्या होना है, आपका जो है ओवरऑल आपकी मेरिट बनाई जाएगी। मेरिट में आपकी तीन तरह की पोस्ट दी गई है, सिविल पुलिस, पीएसी और आपकी फायर की। तो जैसी आपने प्रेफरेंस भरी है उस आधार पे आपको वो कैडर दे दिए जाएंगे। तो इस तरह से चयन किया जाएगा। फिर जो है जो भी कैंडिडेट फाइनल सूची में आ जाएंगे तो उनका मेडिकल होगा। मेडिकल जो है आपकी पुलिस लाइन में होता है, वो मेडिकल के बारे कैसा होता है उसके बारे में मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप वहाँ देख सकते हैं। उसके बाद आपको बता दूं किस तरह की आयु में छूट दी गई है रिजर्वेशन। तो जैसे कि ओबीसी कैंडिडेट को पाँच साल की रिलैक्सेशन है, यानी अट्ठाईस के बाद पाँच साल का रिलैक्सेशन है अगर वो ओबीसी का सर्टिफिकेट लगाते हैं तो, और पाँच साल के बाद आप उनको तैंतीस वर्ष उनकी अधिकतम आयु हो जाएगी। उसके बाद एसटी कैंडिडेट के लिए बात करें, सॉरी यहाँ एससी का था पाँच वर्ष और यहाँ पर अनुसूचित जाति यानी एसटी का भी पाँच वर्ष और ओबीसी का भी पाँच वर्ष, इनका सभी का पाँच पाँच वर्ष रिलैक्सेशन रखा गया है। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो इनके लिए कोई भी एज में रिलैक्सेशन नहीं है, सिर्फ दस प्रतिशत का इनका वैकेंसी में रिलैक्सेशन होगा। ठीक है, तो इस तरह से ये पूरी वैकेंसी आप देख सकते हैं। इसमें और भी चीज़ें बताई गई हैं, जैसे स्वतंत्रता संग्राम सेनानी है, इनको दो प्रतिशत दिया गया है, भूतपूर्व सैनिकों के लिए पाँच प्रतिशत, महिलाओं के लिए बीस प्रतिशत। ठीक है, और ये पैरेलल है और इसमें सिर्फ भूतपूर्व सैनिक हैं उनके लिए तीन प्रतिशत की रिलैक्सेशन है, यानी अट्ठाईस के बाद तीन साल और एक्स्ट्रा कर सकते हैं अगर वो सर्टिफिकेट लगाएंगे तो इकतीस साल हो सकता है। और उनका जो इकतीस वर्ष होगा वो ये मेज़र किया जाएगा कि उन्होंने सेना के अंदर कितने वर्ष तक सेवा की है। उस सेवा काल को अगर उनकी टोटल एज में से माइनस कर दिया जाएगा तो उनकी जो एज है वो थर्टी वन तक होनी चाहिए, थर्टी वन से कम हो या थर्टी वन तक हो, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो इस तरह से भूतपूर्व सैनिकों के लिए है।
तो ये पूरा नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं। इसको डीपली और पढ़ने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाकर इसको डाउनलोड कर लीजिए, मैं वहाँ अपलोड कर दूंगा। और ये पूरा नोटिफिकेशन है, बहुत ही बड़ी भर्ती यूपी में आ चुकी है। आज तक कभी दरोगा की इतनी बड़ी भर्ती नहीं आई थी। इससे पहले 3000 पदों के लिए आई, 3300 पद थे, 2016 में आई थी। और 2016 के बाद अब आप फाइनली जो है 2021 में, यानी 5 साल बाद ये वैकेंसी आई है। और 2016 से पहले आपको बता दूं 2011 में वैकेंसी आई थी, यानी वो भी 5 साल पहले आई थी। और 2011 से पहले जो वैकेंसी आई थी वो 2001 में आई थी। यानी ये बहुत ही बड़ी वैकेंसी और बहुत ही लंबे समय के बाद निकलती है। तो इसके लिए आपको जी जान लगा देना है और बहुत अच्छे से मेहनत करना है, अब लग जाना है, क्योंकि फाइनली ये फिक्स हो चुका है। 1 तारीख से फॉर्म भरे जाने हैं और 1 तारीख के फॉर्म के बाद जल्द ही इसका पेपर भर्ती बोर्ड करा देगा, क्योंकि जितनी लंबी प्रक्रिया फंसती चलती है तो उसमें भर्ती फंसने का चांसेस रहते हैं। तो भर्ती बोर्ड इस बार नहीं चाहेगा कि किसी भी तरह से भर्ती को फंसे। तो आप लोगों के लिए एक बहुत ही बड़ी अपडेट है और बहुत बड़ी न्यूज़ है, और बस अब लग जाइए, ठीक है। और बाकी आपके लिए जो भी एग्ज़ाम से रिलेटेड स्टडी मटेरियल वगैरह होगा मैं अपने चैनल पर अपलोड करता रहूँगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और हमारे वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर देना। तब तक के लिए दोस्तों थैंक यू, जय हिंद।